हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Exam Master चैनल में। और अभी की ब्रेकिंग खबर ये है कि आप सबके पास व्हाट्सएप पर ये जो नोटिस है ये आ चुकी होगी और इस नोटिस को आप लोगों ने पढ़ भी लिया होगा, लेकिन फिर भी आपके मन में कहीं ना कहीं एक चाहे दस परसेंट की ही कंफ्यूजन हो रही होगी कि क्या यार ये इस पर विश्वास किया जा सकता है, कहीं ये फेक तो नहीं है। तो इस तरह की चीज़ों को एकदम क्लियर करने के लिए भाई मैं आपको बता रहा हूँ, उत्तर प्रदेश शासन उच्च शिक्षा अनुभाग ने यहाँ पर क्या किया है, ये नोटिस में सबसे पहले देखिए लिख लिख दिया गया है कि आठ एक दो हज़ार बीस दिन बुधवार को प्रस्तावित, यानी जो प्रस्ताव भेजा था इन लोगों ने आठ एक दो हज़ार बीस के लिए उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा के लिए पीएनपी ने, तो इसके आयोजन के दृष्टिगत उच्च शिक्षा विभाग उत्तर प्रदेश के अधीन जितने भी महाविद्यालय हैं इसमें दिनांक आठ एक दो हज़ार बीस के दिन बुधवार को एतद द्वारा अवकाश घोषित किया जाता है। तो फिलहाल उस प्रस्ताव के संदर्भ में ये उच्चतर शिक्षा अनुभाग की नोटिस है कि हम उस दिन को अवकाश घोषित करते हैं, जितने भी महाविद्यालय हैं उस दिन सारे बंद रहेंगे, उनमें छुट्टी रहेगी। क्यों? क्योंकि उस दिन यूपीटीईटी की परीक्षा करवाई जाएगी और इतने लोगों को ये नोटिस भेज दी गई है जहाँ पर आठ लोग हैं, ठीक है। ये एकदम ओरिजिनल नोटिस है, आपको कहीं से भी कोई भी एडिटिंग का साक्ष्य नहीं मिलेगा। संख्या पंद्रह सौ उनसठ है और इसे आप ऑफिशियली अनाउंसमेंट मान सकते हैं कि अब आपका एग्ज़ाम 8 जनवरी को होने का जो रास्ता है वो क्लियर है इस नोटिस के अकॉर्डिंग, ठीक है। क्योंकि इस नोटिस में साफ-साफ उस दिन अवकाश घोषित करने की बात कही गई है कि भाई उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा। और बात करें अगर हम एडमिट कार्ड की, तो जो एडमिट कार्ड आप लोगों ने निकाला था पहले उसी एडमिट कार्ड पर आपकी परीक्षा होगी, ठीक है। तो अब यहाँ पर पीएनपी क्या करती है, पीएनपी की तरफ से भी एक नोटिस आएगी आप सभी के लिए जो कि कल तक मौजूद हो जाएगी, उपलब्ध हो जाएगी, ठीक है। तो इसके लिए इंतज़ार करें, जैसे ही परीक्षा नियामक प्राधिकारी का ऑफिशियल नोटिस आती है 8 जनवरी के लिए, हम आपको सूचित करेंगे। फिलहाल वीडियो को लाइक करें और 8 जनवरी को मान करके एग्ज़ाम तैयारी करें, क्योंकि बस ऑफिशियली अनाउंसमेंट है कि भाई उस दिन अब छुट्टी डिक्लेयर कर दी गई है। तो bye bye, take care, thank you so much, love you all. कोई भी कंफ्यूजन हो कमेंट करें। Exam Master चैनल सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल दबा लें, जिससे आपको हमारी आने वाली सभी अपडेट्स मिलती रहें। Thank you.